मेडिसिन और हेल्थ से संबंधित जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें MirzaAsfak के चैनल को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए।
नमस्कार, आदाब। आज की वीडियो में बात करेंगे MRI scan के बारे में। जानेंगे यह MRI scan क्या होता है, क्यों कराया जाता है, कैसे किया जाता है। तो पूरी जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। सबसे पहले जान लेते हैं कि MRI scan क्या है। MRI एक स्पेशल टाइप की इमेजिंग तकनीक है जिसमें चुंबकीय तरंगों की मदद से शरीर के अंदर के अंगों का फोटो लिया जाता है। यह टेस्ट क्यों किया जाता है? यदि किसी पेशेंट को ब्रेन में समस्या हो तो Brain mri की ज़रूरत होती है। इसमें ब्रेन ट्यूमर, एन्यूरिज्म, हैमरेज इत्यादि का पता लगाया जा सकता है। यदि किसी पेशेंट को छाती से संबंधित कोई दिक्कत हो तो उसे Chest MRI की ज़रूरत पड़ती है। Chest MRI से हार्ट यानी हृदय की कंडीशन को पता लगाया जाता है। साथ ही हार्ट से जुड़ी आर्टरी वॉल्व्स को देखने के लिए भी इस Chest MRI की ज़रूरत पड़ती है। इसके साथ साथ लंग्स यानी फेफड़े की कंडीशन को भी पता लगाया जा सकता है कि इसमें इन्फेक्शन या एब्सेस तो नहीं है। पेट के MRI से लीवर, गॉल ब्लाडर, पैंक्रियाज और किडनी के कंडीशन का पता लगाया जा सकता है। पेल्विस के MRI से यूरिनरी ब्लाडर और यूटेरस के कंडीशन को पता लगाया जाता है। अब जान लेते हैं कि यह टेस्ट कैसे किया जाता है। तो इस टेस्ट को करने के लिए हॉस्पिटल गाउन पहनाया जाता है और मेटल की वस्तुएं निकालने को कहा जाता है। मेटल की वस्तुएं जैसे घड़ी, चेन, अंगूठी इत्यादि। पेशेंट को गाउन पहनाने के बाद टेबल पर लिटा दिया जाता है। देन टेबल MRI मशीन के अंदर जाता है जो टनल के आकार का होता है। पेशेंट को MRI करने के समय स्थिर रहना चाहिए, हिलना डुलना नहीं चाहिए। MRI होने के दौरान कुछ आवाज़ें सुनाई दे सकती है। इस टेस्ट को कराने से पहले पेशेंट को अपने डॉक्टर से ये बातें ज़रूर बतानी चाहिए। अगर उनके हृदय में पेसमेकर लगा हो या पेशेंट के हड्डियों में कोई नेल डाला गया हो या दांतों में चांदी की फिलिंग है या अगर पेशेंट टैटू बनवाया है, ये सब की जानकारी MRI कराने से पहले डॉक्टर को ज़रूर बतानी चाहिए। क्या इस टेस्ट को कराने पर दर्द का अनुभव होता है? तो नहीं, जनरली इस टेस्ट को करने पर कोई दर्द नहीं होता है। अब जान लेते हैं कि इस टेस्ट को करने में कितना समय लगता है।
तो ये एक लंबे समय का टेस्ट है। इसको करने में 30 से 60 मिनट का समय लग सकता है। कुछ ऐसे मरीज होते हैं जिन्हें एपिलेप्सी यानी मिर्गी जैसी बीमारी हो या जिन्हें बंद कमरों में रखने पर डर लगता हो तो उन्हें ओपन mri करने की सलाह दी जाती है। ये mri एक ओपन mri स्कैनर में किया जाता है जिसमें टनल जैसा शेप नहीं होता है। ये थी जानकारी mri scan के बारे में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।